Hello dear students, my name is saifulnisbah. Welcome to my Earth Study channel. बच्चों, आज की हम इस वीडियो में आपका चैप्टर नंबर सिक्स कंप्लीट करेंगे जिसका नाम है एक्सपर्ट Detectives. ओके, आप में से बहुत सारे बच्चे जानते होंगे कि Detectives का कौन होता है और वो उनका काम क्या होता है। तो जो कि छानबीन वगैरह करते हैं और किसी भी केस को सॉल्व करते हैं। ओके, तो यहाँ पर हम दो मेन कैरेक्टर्स के बारे में बात करेंगे जो कि Detectives अपने आप को मानते हैं। ओके, माया और निषाद। ओके, ये छोटे बच्चे हैं लेकिन ये अपने आप को डिटेक्टिव मानते हैं और एक केस सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। वो केस किसका होता है? मिस्टर नाथ का। ओके, मिस्टर नाथ जो थे एक पेशेंट होते हैं जो कि इन, इनकी जो मोम होती हैं वो एक डॉक्टर होती हैं और वो क्या करती हैं, इनका पेशेंट होता है मिस्टर नाथ। तो मिस्टर नाथ को ये लोग सोचते हैं, निशा माया सोचती है कि ये मिस्टर नाथ कौन है, एक क्रिमिनल है जो कि जेल से भाग के आया है। ओके, और इसी केस को सॉल्व करने के लिए माया और निषाद लग जाते हैं। ओके, चलिए हम अब पढ़ते हैं अपना चैप्टर। और ये जब चैप्टर है ना, वेरी वेरी इंटरेस्टिंग चैप्टर है आपका। और ये जो आपका चैप्टर है ये एक एक्सर्प्ट है किसी एक नॉवेल का। यहाँ पर आपको पूरा नॉवेल नहीं दिया गया है बल्कि छोटा सा हिस्सा दिया गया है उस बुक का। ओके, तो चलिए। और हाँ बच्चों, एक और बात बता दूँ, इसे मैं बहुत डिटेल में पढ़ाने वाली हूँ, ये नहीं करूँगी कि जल्दी जल्दी आप लोगों को समझा दूँ, इसीलिए इसके टू पार्ट्स बनेंगे। ओके, तीन पार्ट भी बन सकते हैं, तो जैसा होगा हम देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Nishad, a boy of seven, also called Seven because his name means the seventh note on the musical scale, okay? And his 10 years old sister Maya are very curious about one, uh, one Mister Nath. अब क्या होता है, निषाद जो होता है एक, एक बॉय है जो कि उसको क्या कहते हैं, सेवन इयर्स का बॉय है। ओके, और उसका, उसको सेवन कहते हैं। क्यों उसको सेवन्थ कहा जाता है? क्योंकि म्यूज़िकल स्केल पे जो म्यूज़िकल स्केल है उस पर उसका नाम सेवन्थ पर आता है जो कि सा होता है, और उस सा को हम निषाद कहते हैं, इसीलिए उसको निषाद कहा जाता था उसके घर में। और उसकी एक टेन ईयर्स ओल्ड सिस्टर है माया, वो बहुत ही ज़्यादा क्यूरियस है मिस्टर नाथ के बारे में जानने के लिए। Then one day the children's marbles rolls into Mister Nath's room and Nishad gets a chance to see him. अब एक बार क्या होता है, इन दोनों चिल्ड्रंस को मिस्टर नाथ को देखने का मौका मिल जाता है। उनके जो मार्बल होते हैं ना, क्या कहते हैं, उनके कंचे जो होते हैं वो अंदर चले जाते हैं उनके रूम में मिस्टर नाथ के, तो उन्हें देखने का मौका मिल जाता है इन दोनों बच्चों को। एंड वो देखते हैं is his a crook on the run. और वो क्या सोचते हैं कि a crook on the run, कि ये एक भागा हुआ, ये जेल वगैरह से भागा हुआ, ये क्रिमिनल है कोई जो भागा हुआ है। Okay, why is his face badly scarred. और वो क्या देखते हैं वहाँ पर कि उसका मिस्टर नाथ का जो फेस होता है वो पूरा स्कार्ड होता है, स्कार्ड यानी जो निशान होते हैं ना उनको हम स्कार्ड के स्कार्स कहते हैं, तो उसके चेहरे पर स्कार्स थे। Why has he no friends, और उसकी कोई दोस्त भी नहीं था। तो ये सारे ही सवाल जो थे उन दोनों बच्चों के मन में थे कि ऐसा क्यों था। Nishad's mother, a doctor, knows Mister Nath as a patient who is very polite. Nishad की जो मदर थी वो एक डॉक्टर थी और मिस्टर नाथ को एक पेशेंट की तरह ही जानती थी और वो उनके साथ पोलाइट थी, जैसे हर डॉक्टर होता है अपने पेशेंट के साथ। ओके, तो अब ये दोनों जो थे बहुत ज़्यादा क्यूरियस थे मिस्टर नाथ के बारे में जानने के लिए कि उनके चेहरे पर स्कार्स क्यों हैं, वो कोई दोस्त क्यों नहीं बनाते हैं, तो क्या सच में मिस्टर नाथ एक क्रिमिनल हैं या फिर भागे हुए जेल से कैदी हैं या कुछ भी। तो ऐसा है, अब ये हम आगे पढ़ते हैं। Okay, As we walked back towards the clinic, Seven said, He doesn't look anything like a monster, Maya. But did you see how thin he is? Maybe he is very poor and can't afford to eat. अब जब वो मतलब क्लिनिक से वापस आए ना, तो जो सेवन था यानी जो निषाद था, उसने क्या कहा माया से कि माया वो मुझे कोई मॉन्स्टर की तरह तो नहीं लगता है, क्योंकि वो तो बहुत ज़्यादा पतला है और मुझे लगता है कि वो बहुत ज़्यादा पुअर है, इसीलिए वो खाना भी अफोर्ड नहीं कर सकता या ना खाना भी नहीं खरीद सकता। तो निषाद जो होता है ना वो बहुत ज़्यादा ऐसा बच्चा होता है जो मतलब दया करने वाला बच्चा, इसीलिए वो ये सा, सारी बातें कहता है कि मुझे लगता है कि वो कोई क्रिमिनल वगैरह नहीं है, वो तो इतना पतला सा है और शायद खाना भी नहीं खरीद सकता। He can't be poor if he's a crook on the run, I told him. He's probably got millions of rupees stashed away somewhere in the in that room. अब जो माया होती है वो क्या कहती है, वो कोई पुअर वगैरह नहीं है, वो तो कोई क्रिमिनल है जो कि भागा हुआ है। I told him. तो वो माया कहती है कि उसके पास तो मिलियंस, शायद उसके पास तो मिलियंस ऑफ रुपीज़ होंगे जो कि उसने छुपा रखे होंगे अपने रूम के अंदर। Do you really think he is a criminal, Maya? He doesn't look like one. Nishad looked doubtful. अब निषाद बहुत डाउटफुली माया को देखता है और कहता है कि क्या मतलब क्या वो सच में क्रिमिनल है माया? मुझे तो नहीं लगता कि वो कोई क्रिमिनल है या क्रूक ऑन the run है। तो Of course he's one seven, I said, and he certainly isn't uh, starving. Mr. Mehta told us that Ramesh brings his meals up from that uh, the restaurant downstairs. माया कहती है कि हाँ वो एक क्रिमिनल ही है और वो कहीं भूख वूख से नहीं मर रहा है, बल्कि मिस्टर मेहता ने बताया कि रमेश उसके लिए टू टाइम्स मील ले जाता है नीचे से रेस्टोरेंट डाउन स्टेयर यानी रेस्टोरेंट के नीचे से क्या ले जाता है वो दो टाइम खाना ले जाता है उसके लिए। But my Mr. Mehta told us he doesn't work anywhere, so how can he possibly have money to pay for to for food? Nishad said. अरे बट निषाद ने क्या कहा कि माया मेहता ने तो ये भी बात बताई थी कि वो कोई काम वगैरह नहीं करता है तो वो पैसे कैसे पे करता होगा खाने के। एग्जैक्टली I explained. तो माया क्या कहती कि एग्जैक्टली मैं यही एक्सप्लेन करना चाहती थी कि वो एक क्रिमिनल ही है। He must have lots of money hidden somewhere और उसने बहुत सारे पैसे कहीं छुपा रखे हैं। Maybe in that trunk in his room, शायद उसके यहाँ कोई बड़ा बक्सा हो। It's probably full of silver and gold and jewels and तो वो कहती शायद उसके पास सिल्वर गोल्ड ज्वेल ज्वेलरीज बहुत सारा हो। एंड वो कहने वाली होती है तो निषाद कहता है what rubbish, Nishad interrupted. Nishad कहता है क्या पागलों जैसी बातें कर रही हो, ऐसा कुछ नहीं है। I know I am right stupid, I told him. By the way Seven, did you see his scars? I couldn't, it was too dark, but I bet he got them during a shoot out with the police और समथिंग। वो कहती है कि मैं सही हूँ स्टूपिड, I am right, मैं सही हूँ, मैं जानती हूँ। बाय the way तुमने उसके स्कार्स देखे थे? I couldn't, it was too dark, but I bet he, वो कहती है कि मुझे नहीं लगता है कि मतलब आ, मुझे लगता है कि वो जब भाग रहा होगा पुलिस से तब उसके शूट आउट में क्या हो गए होंगे, वो स्कार्स लग गए होंगे, मतलब पुलिस वगैरह जब उस पर हमला कर रही होगी तब उसके स्कार्स हो गए होंगे। Mummy told us quite clearly they were burn scars, Nishad said firmly, यानी दृढ़ दृढ़ता दृढ़ता फर्मली यानी बिल्कुल जटिल होकर उसने कहा कि मम निषाद ने कि मम्मी ने तो हमें ये बताया था कि बहुत क्लियर कर दिया था कि ये इसके स्कार्स कैसे हुए हैं, जलने की वजह से।
Perhaps the police had to set his house on fire to force him out, I suggested. Seven looked unsure. अब निशा माया जो होती है वो कहती है शायद ऐसा हुआ होगा कि वो घर में घुस गया होगा, फिर पुलिस ने उसको बाहर निकालने के लिए घर में आग लगा दी और जब वो भाग रहा हो तो फिर उसके स्कार्स लग गए हो, स्कार्स हो गए हो, तो सेवन उसे अनश्योर होकर देखता है। On the Monday following Mama's birthday, Seven went alone with his, with her to the clinic at Gurgaon. Gurgaon. As I was spending the evening with a school friend, when they returned, Nishad told me he'd been to see Mr. Nath and I felt most annoyed that I had not been there. अब क्या होता है कि आ, मम्मा का बर्थडे होता है, उसकी मम्मा का, निषाद की मम्मा का बर्थडे होता है मंडे में, तो वो क्या करता है, वो अपनी मम्मा के साथ अकेले ही क्लिनिक पर चला जाता है और, और जो माया होती है वो अपने स्कूल फ्रेंड के साथ पार्टी वगैरह के लिए चली जाती है इवनिंग के लिए, इसीलिए वो अकेला चले जाता है अपने मम्मा के साथ। जब वो, जब वहाँ वो वापस आता है तो निषाद सब कुछ बताता है मिस्टर नाथ के बारे में कि वो उससे मिला था। एंड जो हमारी माया थी वो बहुत अनॉयड हो गई, बहुत चिड़चिड़ी हो गई कि मैं उससे क्यों नहीं मिल पाई। Seven had been quite upset about Mr. Nath's gaunt appearance and was sure that he was starving. अब क्या बताता है निषाद कि वो काफ़ी अपसेट होता है और वो कहता है कि मिस्टर नाथ जो होते हैं, जो है बहुत पतले गॉन्ट है ना, बहुत सिकली ऐसे लग रहे हैं, बहुत बीमार अपीयरेंस लग रही है उनकी, बहुत पतले से लग रहे हैं वो। एंड वो sure that he was starving, कि वो भूख, उन्हें स्टार्विंग हो गई है शायद। He told me that he had knocked loudly on Mr. Nath's door that evening and said, Open the door quickly, Mr. Nath. वो बताता है कि मैंने उनके दरवाजे को नॉक किया और कहा कि अपना दरवाज़ा खोलिए। तो उन्होंने the man had open in and asked him lost another marble. तो अब वो अपना दरवाज़ा खोलते हैं मिस्टर नाथ और पूछते हैं कि आ, क्या फिर से तुम्हारा कोई मार्बल गुम गया। He had obviously recognise my brother. अब इसका मतलब वो मिस्टर नाथ पहचान गए थे निषाद को, क्योंकि पहले भी मार्बल लेने के लिए आया था निषाद जो था। No, said Nishad, he had taken the man's hand in his own and thrust thrust a bar of chocolate into it. Thrust मतलब होता है टू पुश फोर्सिबली, यानी फोर्सिबली किसी चीज़ को करना। उन्होंने उसका हाथ, जो निषाद है उन्होंने क्या किया, उस बच्चे ने मिस्टर नाथ का हाथ पकड़ा और उस पर ज़बरदस्ती उन्हें चॉकलेट दे दी कि आप इसे रखिए।
Did you get a chance to peek into the trunk Seven? I asked. अब माया ने पूछा क्या तुम्हें उस बड़े से बॉक्स को देखने का मौका मिला? निषाद लुक्ड डिसअपॉइंटेड। अब निषाद जो था डिसअपॉइंटेड होके उसको देखता है माया को। He didn't even ask me in, he said, then he smiled. But I did find out something Maya. I went down to the restaurant where where Ramesh works and talked to him. अब निषाद कहता है नहीं, उन्होंने तो मुझे घर के अंदर भी नहीं बुलाया तो मैं कैसे देखता, बट मैंने एक, एक चीज़ जो है ना वो कुछ डिफरेंट की है। तो माया मैंने ना जो रमेश है जो उनके लिए खाना लेके जाता है, मैंने उनसे पूछा है, बहुत सारे उनसे सवाल किए हैं रमेश से उनके बारे में। Good for you mister detective, I said, patting him on the back. I hope you questioned him probably properly. अब भैया माया जो थी वो तो अपने आप को पूरी डिटेक्टिव समझ रही थी और असिस्टेंट समझ रही थी किसको, निषाद को। अब कहती है हाँ good for you mister detective, और उस पर उसे शाबाशी देती है और कहती है कि I hope तुमने सारे अच्छे मतलब सही तरीके से क्वेश्चन किया होगा। सेवन लुक्ड प्लीज्ड, सेवन देखता है और मतलब प्लीज्ड होके कि हाँ मैंने सारे क्वेश्चन पूछे हैं। Ramesh told me that he takes two meals for Mister Nath every morning and evening. तो रमेश बताता है आ, किसको, निषाद को, कि मैं उसके लिए क्या मिस्टर नाथ के लिए रोज़ लेके जाता हूँ टू मील्स, यानी दो दिन का खाना लेके जाता हूँ, सॉरी दो टाइम खाना लेके जाता हूँ, टू टाइम्स टू मील्स, एक तो मॉर्निंग में और एक इवनिंग इवनिंग में, और two cups of tea, one in the morning and evening. ठीक है, सुबह और शाम में खाना भी और चाय भी मैं लेके जाता हूँ, रमेश ने बताया। Morning and one in the in the afternoon. Ramesh says he is not very particular about what he eats. It's always the same food, two chapatis, some dal and a vegetable. अब रमेश बताता है कि वो कभी ये नहीं कहता कि मुझे डिफरेंट डिफरेंट खाना दो। <coughs> सॉरी बच्चों। तो रमेश क्या कहता है कि वो जो मिस्टर नाथ है वो ये नहीं कहता कि मुझे डिफरेंट डिफरेंट खाना दो रोज़, वो सिर्फ क्या खाता है, दो चपाती खाता है, दाल खाता है और वेजिटेबल कुछ सब्जी सब्जी ले लेता है। Mister Nath pays cash on and tips well. और इसी के साथ साथ उसने एक ख़ास बात ये बताई कि मिस्टर नाथ उसे पे भी करते हैं, यानी पैसे भी देते हैं और टिप्स भी देते हैं।
Ramesh told me something very strange Maya Seven added almost every और रमेश ने मुझे एक बहुत अजीब चीज़ बताई कि ऑलमोस्ट एवरी संडे के हर संडे को क्या ही कैरीज टू लंचेस कि वो मुझसे दो लंच मंगवाता है। रमेश ने बताया कि वो मुझसे मुझसे मिस्टर नाथ दो लंच मंगवाते हैं। Mister Mister Nath rooms and the same man in is with him each time और कोई उनसे मिलने के लिए आता है संडे में और इसीलिए वो दो लंच मंगवाते हैं और वो आदमी जो उनसे मिलने आता है वो कैसा है? टॉल है, फेयर है, स्टाउट है और वियर यानी चश्मे पहनता है, ठीक है। रमेश ने ये भी बताया, Ramesh says his visitor talks a lot, यानी वो जो विजिटर है जो कि मिस्टर नाथ से मिलने आता है वो बहुत सारी बातें करता है, बल्कि जबकि जो मिस्टर नाथ है वो बिल्कुल भी नहीं बोलते हैं, बहुत मुश्किल से बोलते हैं। Well done, Nishad, I told him. Now that we have made some progress with our inquiries, we will have to sort out all the facts like expert detectives so that we can trap the crook. अब वेल डन, वो कहती है हाँ हमने बहुत बढ़िया काम किया है निषाद, अब जो है ना हमें सारी इंक्वायरीज़ को इकट्ठे कर लेना चाहिए और हमें एक एक्सपर्ट Detectives की तरह उसे पकड़ लेना चाहिए। How you do go on Maya, Seven sighed. How can you possibly imagine he is a crook, he looks so ordinary. अब वो कहती है, वो कि माया कहता है, वो सॉरी निषाद कहता है कि तुम्हें अब भी लग रहा है कि वो एक क्रिमिनल, जबकि वो तो इतना आ, मुझे तो नहीं लगता है कि वो एक क्रूक है, क्योंकि वो तो इतना ऑर्डिनरी ऑर्डिनरी जैसे सब लोग होते हैं वैसे ही है। Criminal, criminals can look quite ordinary, smarty, I retorted. Did you see the picture of the Hyderabadi housebreaker in the papers yesterday? He looked like any man on the street. Nishad looked doubtful. Retorted यानी a severe reply, ठीक है। अब माया ने क्या कहा कि स्मार्टली जो क्रिमिनल्स होते हैं ना वो आम लोगों की तरह ही लगते हैं, वो कोई अलग से नहीं लगते हैं कि भाई मैं एक क्रूक हूँ और उनके चेहरे पे नहीं लिखा होता है, वो ऑर्डिनरी ही पर्सनों की तरह लगते हैं जैसे बाकी पर्सन होते हैं। और तुमने वो नहीं सुनी जो हैदराबादी हाउस ब्रेकर है, यानी जो एक हाउस ब्रेकर जो कि हाँ, हाँ घरों में घुस घुस गया था, एक घरों में घुस के उसने चोरी की और पेपर्स यस्टरडे कि कल तुमने पेपर नहीं देखा है जो हैदराबादी हाउस ब्रेकर था और उस पर क्या था, उसकी तस्वीर लगी थी, he look like any man on the street, Nishad look doubtful. तो वो भी स्ट्रीट के चलता फिरता आदमी लग रहा था जैसे बाकी सब होते हैं, और निषाद उसे डाउटफुली देख रहा।
अब भी निषाद को नहीं लग रहा था कि वो एक क्रूक है। अब the monsoons broke the next day, dark clouds accompanied by blinding flashes of lightning and ro- roaring rolls of thunder burst with all the fury, flooding the streets with a heavy downpour. Schools was to have reopened after the summer holidays, but no traffic could move through the flooded roads and there was an unexpected holidays. Fury यानी एंगर। अब यहाँ पे ये बता गया, बताया गया है कि बच्चों की जो छुट्टियाँ थी समर वेकेशंस वो ख़त्म हो गई थी, इसीलिए अब उन्होंने उन्हें स्कूल जाना था इस नेक्स्ट डे पर, पर नेक्स्ट डे क्या हुआ, मानसून यानी बहुत तेज़ तेज़ बारिश हो गई, सारे क्लाउड्स वगैरह आ गए और इतना ज़्यादा बारिश हुई कि रोड्स भी पूरा पानी से भर गए, जिसकी वजह से उन्हें एक अनएक्सपेक्टेड हॉलीडे मिल गई थी। अब वो क्या थी, I thought I had I I did spend the time usefully. I sat at my desk in our bedroom with a sheet of paper before me. अब माया ने क्या सोचा, भाई मैं अपने इस डे को ख़राब बिल्कुल भी नहीं करूँगी, मैं इस टाइम का यूज़फुली यूज़फुल करूँगी, मैं इस टाइम को अच्छे से इस्तेमाल करूँगी। और वो अपनी चेयर और डेस्क पर बैठती है और क्या करती है, पेपर और शीट लेती है और उस पर कुछ लिखने लगती है, जो सारी इंक्वायरीज़ वगैरह होंगी, सारे क्लूज़ वगैरह वो लिख रही थी उस पर बैठ कर। ओके, अब बच्चों ये कॉम्प्रिहेंशन चेक है, इसको मैं आपको क्वेश्चन आंसर जब वीडियो बनाऊंगी उसके तब मैं उसी में करा दूंगी ये भी, तो आप लोग परेशान मत हो, हो होना। और जो ये पार्ट ये फर्स्ट है, मैं सेकंड पार्ट बनाऊंगी, उसको आप लोग ज़रूर देखिएगा। तो चलिए यहाँ तक के लिए बस इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।